BiggBoss Tak आपको रखे सबसे आगे।
Hello guys, this is Sagar Rathod and चलिए बात करते हैं आज के एपिसोड की। तो सिंपली मुझे एक ही चीज़ पे बात करनी है, वो है ये Team Deer. इनके इसमें कोई ब्रेन वाला बंदा है कि नहीं है, क्योंकि क्या सेंस बन रहा था टीम टाइगर के साथ अलायंस बनाने का। आप उसके साथ अलायंस क्यों बनाएंगे जो जानवर तुमको खा सकता है? आप सिंपली उसके साथ अलायंस बनाओ जो तुमको अटैक नहीं कर सकता है। तो बट इनकी बेवकूफ़ियाँ तो देखिए कि इन लोगों ने टीम टाइगर के साथ अलायंस बनाया है, जो कि क्लियरली इनको गेम से आउट कर सकता है कभी भी। तो इन लोग इसकी हेल्प कर रहे थे। अगर वो टीम प्लांट्स के साथ अलायंस बनाए रहते तो सबसे ज़्यादा पावरफुल पोजीशन में रहते, क्योंकि टीम प्लांट्स के साथ अलायंस बनाते तो टीम प्लांट्स सिर्फ टाइगर को ही मार सकती थी, डियर को नहीं मार सकती थी। तो टीम प्लांट्स के साथ अलायंस बनाए रहते, उनके सदस्य कम किए रहते टीम टाइगर के, और आराम से ये टास्क सबसे ज़्यादा जीतने के चांसेस उनके बन जाते, भले ही उनका पहला प्लेयर आउट हो गया था फिर भी, क्योंकि आगे चल के टीम प्लांट्स टीम डियर को नहीं मार सकता था। बट उन्होंने दिमाग नहीं लगाया। उन्होंने क्या, पूरे शायद से karan kundra की टीम ने भी कोई दिमाग नहीं लगाया। उन सबके कॉन्वर्सेशन आप सुनेंगे, सबके मन में वही चल रहा था कि टास्क के बाद मैप हमको मिलेगा कि नहीं, विशाल और tejasswi तो घर के अंदर जा रहे हैं। मतलब दो रा-, दो राउंड क्या, दूसरा राउंड तो कैंसिल हुआ है, सिर्फ एक ही राउंड हुआ है टास्क का। और इन लोगों ने मन बना के पहले ही बैठ गए कि अब कुछ नहीं होना है हमारा, कुछ तो दिमाग लगाते, कुछ तो करते, कुछ नहीं किया। और इसके बाद ये तो छोड़ो, ये तो चीज़ें हो ही रही थी, बट bigg boss भी कम नहीं है। bigg boss ने भी तीन मशीन तीन अलग कैसे दे सकते हैं यार? एक ही कंपनी की एक ही स्टाइल की कंपनी आपको देना पड़ेगा ना, अगर कंपटीशन में उतारना है। आप एक को दूसरा चीज़ दे देंगे, दूसरे को दूसरा दे देंगे, बोलेंगे निकालो जूस। क्योंकि karan kundra ने स्ट्रेट अवे कंप्लेंट किया है कि उनके जो जूस निकाले वाले मशीन में वो, अ, जो चाहिए प्रेस करने के लिए, जो क्या बोलते हैं जिगजैग जिगजैग, वो है ही नहीं। तो कहाँ से गन्ना इजीली होगा? और जो आप उनकी मशीन देखेंगे, अ, tejasswi एंड विशाल की, तो उनकी मशीन तो ऑब्वियसली दिख ही रही थी कि वो इजीली वहाँ से जूस निकाल रहे थे। तो ये तो अनफेयर bigg boss ने खुद स्टार्ट किया। सबसे पहला लेवल bigg boss का, उसके बाद शमिता का, बट उसका थोड़ा बहुत बोल सकते हैं, ज़्यादा नहीं बोल सकते शमिता का, क्योंकि <coughs> क्योंकि उसने प्रॉमिस किया था कि, अ, जो भी जूस का लेवल रहता है उसी के ऊपर डिसीजन देगी, बस गन्ने देने में उसने थोड़ा सा ऊपर नीचे किया। एंड थर्ड है इनकी बेवकूफ़पंती का, जो कि अब मैं बता चुका हूँ कि किस तरीके से गेम खेला है। और सब लोग आगे का सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा, बट जो प्रेजेंट में गेम है उनके पास टास्क दिया गया है उस पर ज़्यादा किसी ने कॉन्सेंट्रेट नहीं किया, अलायंस नहीं बनाया। अदरवाइज़ कभी भी गेम इधर से उधर शिफ्ट कर सकते थे। अगर विकास गुप्ता होता तो आप देख सकते थे कैसे वो गेम पलटा दिया रहता है ये भी। तो यहाँ पे सब लोग अपना देख सकते हैं, कोई नेगेटिव दिखना नहीं चाह रहा है। शमिता को भी अगर कोई नेगेटिव दिखाने की कोशिश कर रहा है तो वो भी बहुत जल्दी क्लियर करने के लिए जा रही है, भाई मैंने नहीं बोला, मैंने पहले ही बोल दिया था कि मैं इनको लाना पसंद करती हूँ। विशाल विशाल भी सबके सामने अपने आप को अच्छे ही रखने की कोशिश कर रहा है। डोनल डोनल को तो वैसे तो बहुत ज़्यादा हेटरेट मिल रही है कि उसने सबके मुंह फाड़ दिए, ये कर दिए, वो कर दिए, नाखून मार मार के। उसने तो कैमरा में दिखाया उसके नाखून थे भी नहीं, बट उमर को तो बहुत ज़्यादा लग गया है। फिर ईशान का भी देखा मैंने, पैर में चोट लगी हुई है, karan kundra की उंगली में चोट लगी हुई है, सबको कुछ ना तो कुछ लगा हुआ है। बट डोनल के बारे में सब लोग बीचिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, पता नहीं क्यों। स्टार्टिंग में किचन रिलेटेड फाइट किया है उसने, वो तो मैं मानता हूँ, लेकिन इतना क्या नेगेटिव नेगेटिव उसके लिए भी कर रहे हैं। अब पता नहीं यार उसने रियल में कितना नुकसान पहुँचाया है। नुकसान तो karan kundra ने भी कूद के पहुँचाया है। आ, तो इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं एंड छीना झपटी एंड मुंह पे स्क्रैचेस, ये सब चीज़ हो रहे हैं। बट मेन चीज़ है अलायंस एंड दिमाग लगा के खेलना, वो यहाँ पे थोड़ा सा कम मुझे तो नज़र आया है टीम डियर की तरफ से। और karan kundra भी गेम पलटा सकते थे, बट सबको अपना अस्तित्व, अपना जो बोलते हैं ना लॉयल्टी, फेयरनेस के साथ खेलना है। कोई भी ऐसे पीछे से पीछे से बैक स्टैब नहीं करना चाहता है किसी को, क्योंकि सब लोग इतने इतना सीज़न देख के आए हैं, tejasswi भी देखेंगे, कोई भी बैक स्टैब का लेबल अपने ऊपर नहीं रखना चाहता है। एंड uh, कुछ प्लेयर रहते थे पहले, अली कुली मिर्ज़ा, एजाज़ खान, वो खुलेआम बोलते थे हम लोग डबल ढोलकी है, हम इधर से उधर जाएंगे। बट ये सीज़न में अब तक तो कोई डबल ढोलकी जैसा प्लेयर आया नहीं, अफसाना को छोड़ के। अफसाना उल्टा करती है गेम का, बट वो उतनी स्ट्रांग मुझे तो नहीं लगती है प्लेयर। उसके अलावा ऐसा कोई आया नहीं है कि जो नेगेटिव इमेज कैरी करने के लिए रेडी है। कोई भी नहीं करना चाहता, कोई भी वो लेबल लेना नहीं चाहता है। तो गाइज़ आपको कैसा लगा ये task and please comment down कीजिए। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये टास्क थोड़ा सा ज़्यादा ड्रैग हो रहा है, मैं अपडेट दे दे के परेशान हो गया हूँ <laughs> कि क्या हुआ है क्या हुआ है, और दिखा देना चाहिए था आज के एपिसोड में पूरा। चलो एनीवे कल देखेंगे एक्चुअल होता क्या है एंड में, क्योंकि लास्ट राउंड में थोड़ा सा शमिता का डिसीजन अनफेयर हुआ है ऐसा मुझे पता चला है। Let's see क्या कैसा डिसीजन रहता है। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
BiggBoss Tak आपको रखे।